Hello everyone, welcome to new video. आज की इस वीडियो में हम लोग समीकरण शुरू से सीखेंगे। तो जिन बालकों को समीकरण एकदम से नहीं आता है वो ध्यान से देखिएगा। बाकी मैंने समीकरण के ये क्लास ले चुका हूँ, तो इनका रिवीजन के तौर पर उन पुराने बच्चों का होगा जो पहले से पढ़ रहे हैं, तो ध्यान से समझते हुए चलेगा। अब तो आपका एग्जाम भी एकदम नज़दीक आ चुका है, तो आप इस तरह से पढ़िए जिससे आप मार्कशीट में जब आपका मैथ का नंबर आए तो लगे कि हाँ आप मैथ पढ़े थे। अभी कुछ बालकों ने कमेंट किया हुआ था कि सर 80 में से हमारा नंबर 78 नंबर आया है, 75 नंबर, तो काफ़ी अच्छा लगता है। तो इसी तरह से आप भी पढ़िए जिससे मैथ में आपका अच्छा नंबर आए। सिर्फ मैथ ही तो पढ़ाता हूँ आपको, तो मैथ के ही बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पर आपको मैं एक मोटिवेशनल थाट्स देता हूँ, उसको कॉपी पर जरूर नोट कर लेना और एकदम फ्रंट पेज पे उठो, जागो और तब तक मत रुको जब तक कि लक्ष्य की प्राप्ति न हो जाए। बातें समझ में आ रही है कि नहीं? अब आपको क्या करना है, इस थाट से आप एक टाइम टेबल बनाना पढ़ने के लिए, उसी टाइम टेबल को फॉलो करते रहना। कब तक? जब तक आपका परीक्षा है। तो चलिए हम लोग क्या करते हैं, प्रश्न को सीखते हैं। पहला प्रश्न है, समीकरण में इस टाइप का समीकरण का प्रश्न दिया जाता है। अभी और प्रश्न आपके सामने आएंगे, वो इन सभी से क्या अलग रहेंगे। तो आपको सबसे पहले समीकरण में सीखना क्या है, पक्षांतर करना। कैसे हम चीजों को इस तरफ से उस तरफ करते हैं, उस तरफ से इस तरफ करते हैं। समझ में आया कि नहीं? वैसे मैं वीडियो बनाया हूं, अगर आप खोजोगे तो मिल जाएगा पक्षांतर कैसे किया जाता है, बहुत डिटेल में बताए थे। यहाँ पर देखो आपको थ्री एक्स माइनस फाइव बराबर क्या लिखा हुआ है, चार लिखा हुआ है। तो आपको इसमें किसका मान निकालना है, अगर यक्स है तो यक्स का मान निकालना होगा, और यक्स की जहाँ पर y लिखा होता है तो y का मान निकालते। अब मान कैसे निकलता है जरा ध्यान दो। थ्री एक्स लिखा है तो इसको आपको क्या करना है, इस तरह से थ्री एक्स लिखना है। अब ये जो माइनस पाँच है बराबर के क्या आएगा, दाहिनी साइड आएगा। माइनस पाँच बराबर के दाहिनी साइड जब आएगा तो जैसे यहाँ पर देखो माइनस का चिन्ह है ना, बराबर के इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, अगर माइनस का चिन्ह है तो वो प्लस में हो जाएगा। मजा आया कि नहीं? तो यहाँ पर बराबर के इधर चार लिखा है तो बराबर के इधर आप इस तरह से चार लिखिएगा। माइनस पाँच बराबर के इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस है तो यहाँ पर प्लस पाँच हो जाएगा। इतनी बातें आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी। अब यहाँ पर देखो थ्री एक्स बराबर चार धन पाँच लिखा है, तो थ्री एक्स बराबर कितना हो जाएगा, चार और पाँच जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा, नौ आ जाएगा। मेरी बातें आपको अच्छे से समझ में आ रही होंगी। अब यहाँ पर देखो हमें यक्स का मान निकालना था, तीन जो है यक्स के साथ क्या है, गुणे में है। अगर बराबर के इधर कोई भी संख्या अगर मान लीजिए इसके साथ गुणे में है तो बराबर के अगर हम दाहिनी साइड लाएं तो क्या हो जाएगा, भाग हो जाएगा। भाग कैसे होगा, अभी बेसिक से सीखो। यक्स है तो आप यक्स लिखिए, ये क्या होगा, यक्स है तो आप यक्स लिखिए, इसके बाद बराबर का चिन्ह बनाइए, नौ है तो आप नौ लिखिए। अब ये जो तीन जो है यक्स के साथ गुणे में था, बराबर के इधर में आएगा तो भाग हो जाएगा, भाग का मतलब बटे में, अब तीन जो इसके साथ गुणे में तो इधर आएगा बटे में तीन हो जाएगा, इसीलिए अब नौ में क्या हो रहा है, तीन से भाग दे रहे हैं, तो तीन से अगर हम नौ में भाग देंगे तो तीन एक के तीन, तीन त्रिक का नौ हो जाएगा। अब यक्स बराबर कितना आ चुका है, नीचे कुछ भी नहीं है तो आप एक लिख सकते हो, तो तीन बटे एक, और तीन बटे एक कहीं पे भी लिखा है तो उसे आप तीन लिख लेना। यक्स का मान कितना चुका है, तीन, तो ये आपका उत्तर क्या आया है, तीन। इस तरह से हम समीकरण को क्या करते हैं, सवाल को सॉल्व करते हैं। अब आप बेसिक सीख लियो, अब थोड़ा आप थोड़ा नया चीज सीख लो। जैसे देखो, जैसे मैं यहीं पर आपको समझाता हूं, इसको रफ करता हूं। तीन जो है यक्स के साथ गुणे में है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, इसको सीखना वरना बच्चे भूल जाते हैं। तीन जो है यक्स के साथ गुणे में, इधर आएगा तो बटे में हो जाएगा यानी भाग हो जाएगा, तो तीन से हम नौ को यहीं पे डायरेक्ट क्या कर सकते हैं, काट सकते हैं। क्या कर सकते हैं, काट सकते हैं। तो तीन से आप नौ को डायरेक्ट काट दो, तीन एक के तीन, तीन त्रिक का कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा। यक्स बराबर कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा। ये आपका क्या होगा, उत्तर होगा। तो जय बहुत सारे बच्चे ये सारी चीजों में कंफ्यूज रहते हैं कि आप इस चीज को कैसे काट दिए, तो ध्यान से देखा करो, समझ में आ जाएगा। मैं बार बार बोलता हूँ, अगर आपको एक बार में कोई भी चीज न समझ में आए उसे आप दो तीन बार देखा करो। किसी भी बालक को एक बार में अच्छे से नहीं चीजें समझ में आ जाती हैं। अगर वो बालक तेज है तो वह चार पांच बार उस चीजों को पढ़ा रहता है, तब वह समझ पाता है। और आप क्या होते हो, भयभीत हो जाते हो। भयभीत नहीं होना है, आपको भी आएगा, चार पांच बार पढ़िए। चलिए अब आपको मैं एक नया रूल बताता हूँ, नया रूल आपके लिए रहेगा, वो पुराना ही रहेगा, बस आप ध्यान से सीखना। जैसे यहाँ पर देखो, अगर मैं लिखता हूँ, मैं लिखता हूँ फोर यक्स बराबर क्या लिखता हूँ, बारह लिखता हूँ। अगर मैं कहूँ यक्स का मान निकालना है तो इसे आप दो तरीके से सॉल्व कर सकते हो। या तो आप यक्स बराबर क्या लिखोगे, बारह है तो बारह लिखो, चार यक्स के साथ गुणे में तो इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, बटे में यानी भाग में हो जाएगा। चार से आप बारह को काटोगे, चार तीन कितना होगा बारह, तो यक्स बराबर कितना आएगा, तीन आएगा। या इसी चीज को आप क्या कर सकते हो, इस तरह से कर सकते हो जो मैं बताया हूँ। चार जो है यक्स के साथ गुणे में, अगर इधर आएगा तो भाग होगा, तो चार से डायरेक्ट बारह को काट दो, चार तीन बारह हो जाएगा, यक्स बराबर कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा। बातें समझ में आई। अब आप फिर से ध्यान दो, जितना आप ज्यादा ध्यान दोगे उतना ही ज्यादा सवाल को आप समझ पाओगे। जैसे यहाँ पर देखो, जैसे यहाँ पर मैं लिखता हूँ छह भागे क्या लिखता हूँ यहाँ पर, चलिए यहाँ पर मैं लिखता हूँ यक्स डिवाइडेड कितना सिक्स लिखता हूँ, और इधर मैं क्या लिख लेता हूँ बराबर कितना तीन लिख देता हूँ। अब अगर ऐसा कंडीशन आएगा तो आप कैसे सवाल को लगाओगे, अभी मैं आपको सिखा रहा हूँ, अभी दूसरा सवाल, तीसरा सवाल, चौथा, पांचवा, छठवां बताना है। अब यहाँ पर देखो यक्स भागे कितना है, छह है, और इधर बराबर क्या है, तीन है। तो यहाँ पर देखो यक्स है तो यक्स आप इस तरह से आराम से लिख लो। अब यहाँ पर यक्स में भाग देना है किससे, छह से, तो इसे आप यक्स बटे इस तरह से छह लिख सकते हो। बातें समझ में आ रही हैं कि नहीं? आपको इतना ध्यान देना है, अगर आप बेसिक चीजों को नहीं जानते रहोगे तो कठिन सवाल नहीं लगा पाओगे। अब यक्स भागे छह का मतलब होता है यक्स में आपको भाग देना है छह से, तो इसे हम यक्स बटे छह लिख सकते हैं। बराबर तीन है तो बराबर आप इस तरह से तीन लिख लो। बातें समझ में आई। अब आपको यक्स का मान निकालना है, यक्स का मान निकालना है और इधर बटे में क्या है, छह है। तो अगर बटे में छह यानी भाग में है तब बराबर के अगर हम इधर लाएंगे तो क्या हो जाएगा, तीन के साथ गुणे में हो जाएगा। तो यक्स है तो यक्स लिखना, बराबर तीन है तो बराबर तीन लिखो। अब बटे में छह था यानी भाग था, बराबर के इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, गुणा हो जाएगा। अगर भाग है तो इधर आएगा गुणा हो जाएगा। अगर मान लीजिए तो इधर क्या होता है, गुणा होता है तो इधर आता है क्या हो जाता है, भाग हो जाता है। और इधर अगर माइनस रहता है तो बराबर के इधर आता है क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है। अगर बराबर के इधर मान लो ये प्लस में होता तो इधर आता क्या हो जाता, माइनस होता। वही सेम चीज अगर इधर कोई चीज है प्लस में उसको इधर लाओगे तो क्या हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा। वही सेम चीज अगर इधर कोई चीज क्या है मान लो गुणे में है तो इधर आएगा भाग हो जाएगा। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, बटे में छह है, इधर आएगा तो क्या है, भाग है, तो इधर आएगा तो गुणा हो जाएगा। तो छह का गुणा तीन के साथ करेंगे तो थ्री इंटू कितना सिक्स लिखेंगे, यक्स बराबर कितना हो जाएगा, छह त्रिक अट्ठारह हो जाएगा। बातें समझ में आ रही होंगी, सारा चीज आप समझ गए। अब आपको मैं क्या करता हूँ, प्रश्न को लगवाता हूँ। जितना ज्यादा प्रश्न लगाओगे उतना ज्यादा आपका बुद्धि का विकास होगा और समझ पाओगे। अगला प्रश्न है, देखो कह रहा है कि थ्री एक्स प्लस ट्वेल्व बराबर क्या है, चौबीस है। ऐसे प्रश्न कैसे लगेंगे, इसमें देखो यक्स का मान आपको क्या करना है, निकालना है। तो यक्स का जब मान निकालना है तो इसे आप पहले थ्री एक्स इस तरह से लिख लो। अब प्लस बारह इधर है तो बराबर किधर आएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो बराबर इधर चौबीस है तो बराबर इस तरह से चौबीस लिख लो। अब प्लस बारह इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस बारह हो जाएगा। बातें समझ में आई। थ्री एक्स बराबर कितना हो जाएगा, चौबीस में से बारह घटाओगे कितना आ जाएगा, बारह आ जाएगा। अब तीन जो है एक्स के साथ गुणे में है तो इधर आएगा तो भाग हो जाएगा, तो तीन से हम बारह को डायरेक्ट काट देंगे, तीन एक तीन, तीन चौके कितना हो जाएगा बारह, यक्स बराबर कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा। यह आपका क्या हो जाएगा, मजेदार आंसर हो जाएगा। तो ऐसे सवाल जब आपके सम्मुख आएंगे इनको इसी तरह से करना। अब मैं सवाल का रुख थोड़ा चेंज करता हूँ। जैसे देखो इधर क्या है, चौबीस है, तो मैं इधर क्या लिख लेता हूँ, नया प्रश्न बनाता हूँ, चौबीस बराबर इधर मैं क्या लिख लेता हूँ, मान लो बारह प्लस क्या लिख लेता हूँ, थ्री एक्स लिख लेता हूँ। अगर मान लो इस तरह से सवाल दे दिया जाए तो कैसे लगेगा, जरा ध्यान देना। इधर देखो चौबीस है तो आप इस तरह से इधर चौबीस लिखो। अब ये प्लस बारह इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस बारह हो जाएगा। इधर प्लस बारह है तो बराबर क्या मैं इधर लेके आ रहा हूं, अगर प्लस में है तो बराबर किधर में आएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस बारह हो जाएगा। इधर बचेगा क्या, बचेगा प्लस थ्री एक्स, इसे आप इस तरह से थ्री एक्स लिख लेना। चौबीस में से बारह घटाओगे तो कितना आएगा, बारह आएगा। बारह बराबर कितना आ चुका है, थ्री एक्स आ चुका है। बातें समझ में आई। जब इधर मान लो एक संख्या है और इधर भी वही संख्या है, अगर मान लो ऐसा कंडीशन हो, सब कुछ छोड़ो, मान लो अगर ऐसा कंडीशन है तो आपको अगर एक्स का मान निकालना है तो जानते हो क्या करना, थ्री एक्स को इधर लिख देना, बराबर का चिन्ह लगाना, बारह है तो इधर कर देना, कोई भी इसमें दिक्कत नहीं होता है। ये सब चीजें सीख लो, जब आपको सवाल आएंगे तो ये सारी चीजें नहीं जानते रहते हो, तो अगर कोई पलट देता है तो आपका दिमाग काम नहीं करता है कि कैसे ये हो गया। अगर आपके दिमाग में आ रहा होगा अगर ये थ्री एक्स है इसको इधर लाए हैं तो ये प्लस में है तो ये माइनस थ्री एक्स होना चाहिए था, और ये बारह है इसको इधर लाए हैं तो ये भी माइनस बारह होना चाहिए था क्योंकि ये प्लस में ये माइनस में। अब अगर जरा ध्यान दो, ये क्यों नहीं चिन्ह को चेंज लगाया जाता है, जानते हो क्यों? क्योंकि अगर हम इस चीज को इधर कर दे रहे हैं और इस चीज को उधर कर दे रहे हैं, बीच में क्या हो रहा है, माइनस का चिन्ह है, तो कोई दिक्कत नहीं होता है। जैसे 12 इधर है और थ्री एक्स है, तो 12 को हमने इधर कर दिया, थ्री एक्स को इधर कर दिया। ये ऐसे कंडीशन में कोई भी चिन्ह परिवर्तन मत करना, समझे। थ्री एक्स बराबर बारह है तो एक्स तीन से हम बारह को काट सकते हैं, तीन के तीन, तीन चौके बारह हो जाएगा, एक्स बराबर कितना जाएगा, चार आ जाएगा। इस परिस्थिति में भी एक्स का मान चार आया है, यहाँ पर भी एक्स का मान कितना आया है, चार आया है। अब चलिए बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न हम लोगों का कहता क्या है, जरा ध्यान देना। अब यहाँ पर प्रश्न आपको थोड़ा अलग-अलग दिखाई देंगे। फाइव वाई प्लस टू बराबर कितना है, थ्री वाई प्लस एट है। अब ऐसे प्रश्न में कैसे आप प्रश्नों को सवालों, सवालों को लगा पाओगे? इसमें आपको y का मान निकालना है। किसका मान निकालना है, y का मान है। जैसे यहाँ पर y लिखा है तो यहाँ पर कुछ भी लिख सकता है, ए बी लिख, ए लिख सकता है, बी लिख सकता है, सी कुछ भी लिख सकता है। अब हम क्या करेंगे, जैसे देखो ये फाइव वाई है तो यहाँ पर आप फाइव वाई लिखो। अब बराबर की इधर में क्या है, थ्री वाई है, तो आप इसको फाइव वाई के पास मिलाना है। तो तीन वाई है प्लस में है, इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस थ्री वाई हो जाएगा। बातें समझ में आई? बराबर का चिन्ह लगाओ, प्लस आठ है तो इसे आप आठ लिखो। अब ये प्लस दो है, बराबर किधर में आएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस दो हो जाएगा। अगर जैसे कोई संख्या इस तरह से प्लस आठ लिखा है तो उसे आप इस तरह से आठ लिख सकते हो, समझ रहे हो कि नहीं। अगर कोई संख्या इस तरह से पांच लिखा है तो इसका मतलब ये क्या है, प्लस में है, यानी इस तरह से भी इसको आप लिख सकते हो। अब आपको मजा आ गया होगा ये सारी चीजें समझ के। पांच वाई में से तीन वाई घटाओगे कितना आ जाएगा, दो वाई आ जाएगा। कितना आ जाएगा, पांच वाई में से तीन वाई घटाओगे, पांच में से तीन घटाओ कितना आ जाएगा, दो वाई, तो वाई लिख लो, टू वाई हो जाएगा। बराबर का चिन्ह लगाओ, आठ में से दो घटाओगे कितना आ जाएगा, छह आ जाएगा। दो वाई के साथ गुणे में तो इधर आएगा भाग होगा, दो एक के दो, दो तीन कितना होगा, छह होगा। वाई बराबर कितना आ चुका है, तीन आ चुका है। मजेदार आपका आंसर निकल गया है। तो कोई दिक्कत नहीं है, बस थोड़ा सा नियम कानून जानते रहोगे तो सवालों को आराम से चीड़ फाड़ कर लगा सकते हो, समझ रहे हो कि नहीं। उनका आप ऑपरेशन करो चाहे जैसे आप ऑपरेशन आपका सफल होगा, यानी आपका उत्तर क्या आएगा, सही आएगा। कब? जब थोड़ा नियम और कानून जानते रहोगे। नियम कानून सवाल को आप लगाओगे ना तो खुद से आपके दिमाग में आइडिया आएगा, अरे ये सवाल को इस तरह से करते हैं तो ऐसे ऐसे सवाल होता है। लेकिन तब जब आप रोज 20-25 समीकरण के प्रश्न करोगे तब आपको एक आइडिया निकलेगा। ये थोड़ी ना कि तीन तो प्रश्न आप सॉल्व किए, अरे हमको तो आइडिया निकला ही नहीं। तीन प्रश्न को सॉल्व करने में कौन सा आइडिया निकलेगा? 20-25 प्रश्न लगाओगे तब जाकर एक आइडिया आपके दिमाग में शायद आ जाए, समझ रहे हो कि नहीं। चलिए बढ़ा जाए अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न का क्या रहा है, कह रहा है कि इस, इसमें यक्स का मान निकाल दीजिए हमारा, जल्दी से जल्दी से यक्स का मान निकाल दीजिए। सिक्स यक्स माइनस नाइन बराबर टू यक्स प्लस पंद्रह है। यह भी सवाल क्या सेम तीसरे की तरह है, तो आप कैसे लगाओगे जरा ध्यान दो। सिक्स यक्स है तो इसे आप सिक्स यक्स लिखो, और कहां पर यक्स है, टू यक्स है, तो इसको हमको किसके पास, सिक्स यक्स के पास लाना है। तो ये प्लस टू यक्स है, बराबर किधर आएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस टू यक्स हो जाएगा।
बराबर का चिन्ह लगा लो, प्लस पंद्रह है तो इसे आप पंद्रह लिख लो, माइनस नौ इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस नौ हो जाएगा। बातें समझ आई? छह एक्स में से दो एक्स घटाओगे कितना आ जाएगा आपका, चार एक्स आ जाएगा। बातें समझ आई? बराबर का चिन्ह लगाओ, पंद्रह और नौ जोड़ लो, पंद्रह और नौ अगर आप जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा, नौ पांच चौबीस हो जाएगा। पंद्रह में नौ जोड़ दोगे कितना आ जाएगा, चौबीस हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा। तो चलिए अब इसको हम यहाँ पर लिखते हैं, पंद्रह नौ कितना हो जाएगा भाई साहब, चौबीस हो जाएगा। अब चार एक्स के साथ गुणे में तो इधर आएगा भाग होगा, चार एक के चार, चार छह कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा। यक्स बराबर कितना आ चुका है, छह। ये आपने बड़े ही प्रेम से इस प्रश्न का भी उत्तर निकाल लिया। अब आपके सामने जो प्रश्न आएंगे उनको थोड़ा गहराई से समझिएगा, वो भिन्न के रूप में लिखे रहेंगे। किसमें, भिन्न के रूप में। चलिए अगला प्रश्न है, देखिए x by two plus x by three बराबर दस है। अब कुछ बार दिमाग में आया होगा प्रश्न कैसे सॉल्व होगा यार, ये तो पूरा एकदम मानो पूरा अपना अंग भंग अलग ही कर दिया, सब कुछ इसमें अलग है, कैसे लगेगा। हम बताते हैं, आप बस थोड़ा ध्यान देना। X by two plus x by three है, ये क्या है, भिन्न का जोड़ है। यार लाइट कट गई है, अब इसको बंद करते हैं, आएगी फिर से पढ़ाएंगे। चलिए यही प्रश्न बताने जा रहे थे, लाइट कट गया था, तो ध्यान से पढ़िएगा और ध्यान थोड़ा दीजिएगा तब आपको अच्छे से समझ में आएगा। जैसे यहाँ पर देखो x by two plus x by three बराबर क्या है, दस है। ये क्या है, भिन्न की जोड़ की तरह है। क्या है, भिन्न की जोड़ की तरह है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इसका हर बराबर नहीं है तो हम हर बराबर करेंगे। अब हर बराबर कैसे होगा, अगर संख्याएं छोटी होती तो हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, बहुत मजा आता है। यानी अगर दो भिन्नों को जोड़ना होता है तो तीन का गुणा एक्स में कर लो, कितना हो जाएगा, थ्री एक्स हो जाएगा। कितना हो जाएगा, थ्री एक्स हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लोग क्या लिख लेंगे, हम लोग यहाँ पर थ्री एक्स लिख लेंगे। तो यहाँ पर थ्री एक्स लिख लेते हैं। इसके बाद दो का गुणा एक्स में करोगे तो प्लस कितना हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा। और नीचे दो का गुणा तीन में कर लेना, दो तिहाई कितना हो जाएगा, छह हो जाएगा। बराबर क्या है, दस है तो दस लिख लो। आपको इसमें यक्स का मान निकालना है तो तीन एक्स और दो एक्स जोड़ोगे कितना हो जाएगा, फाइव एक्स हो जाएगा। और बराबर कितना हो जाएगा, दस है तो दस लिखना। अब ये बटे में छह है, छह बटे में है यानी भाग में है। अब बराबर के इधर में लाएंगे तो क्या है, अगर ये भाग में तो इधर आएगा तो गुणे में हो जाएगा, तो दस गुणे कितना हो जाएगा, छह हो जाएगा। तो पांच एक्स बराबर कितना हो जाएगा आपका, दस और छह जोड़ोगे, दस गुणे छह करोगे तो दस छह कितना हो जाएगा, साठ हो जाएगा। अब पांच से साठ को काट दो, काटोगे तो कितना हो जाएगा, पांच बराबर में साठ होता है, यानी यक्स बराबर कितना आ चुका है, बारह आ चुका है। कितना आ चुका है, बारह। यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो जब भी ऐसे सवाल आएंगे तो आप क्या करोगे, थोड़ा ध्यान दोगे, फिर इसके बाद क्या कर लोगे, सॉल्व कर लोगे। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न देखिए, three x by four plus x by six बराबर क्या है, बाईस है।
तो अगर मैं बोलूँ ये प्रश्न आप लगा लोगे तो बहुत सारे बच्चे कहेंगे हाँ लगा लेंगे, क्योंकि अभी आपने ऐसे प्रश्न समझाया है। और जिनको नहीं समझ में आया वो फिर से क्या करेंगे, ध्यान देंगे। अब यहाँ पर देखो three x by four plus x by six है, संख्याएं छोटी हैं तो चाहे तो आप चार और छह का एलसीएम लेकर इसे जोड़ लो, भिन्न का जोड़, या तो आप क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर लो। तो छह का गुणा थ्री एक्स में करेंगे, छह थ्री कितना हो जाएगा, अट्ठारह एक्स हो जाएगा, और चार का गुणा एक्स में करेंगे कितना हो जाएगा, फोर एक्स हो जाएगा, बराबर आपका कितना है, बाईस है तो बाईस लिख लो। अब देखो चार गुणे छह करोगे, चार छह कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा, तो बटे में चौबीस लिख लो। यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत नहीं होगी। अठारह एक्स और चार एक्स जोड़ लो तो आठ चार कितना होता है, बारह, यानी कितना हो जाएगा, बाईस एक्स हो जाएगा। अठारह एक्स और चार एक्स जोड़ोगे कितना आएगा, बाईस एक्स आएगा, बराबर इधर क्या है, बाईस है तो बाईस लिखो। अब देखो ये क्या है, चौबीस जो है बटे में यानी भाग में, तो बराबर किधर आएगा तो क्या हो जाएगा, गुणे में हो जाएगा, तो बाईस के साथ क्या हो जाएगा, गुणे हो जाएगा, यानी चौबीस लिख लेंगे। ये बातें समझ में आ गई। अब देखो बाईस जो है एक्स के साथ गुणे में है, तो अगर बाईस इधर आएगा तो भाग होगा, तो बाईस से डायरेक्ट बाईस क्या हो जाएगा, कट हो जाएगा, यानी कैंसिल हो जाएगा। यक्स बराबर कितना आ जाएगा आपका, चौबीस आ जाएगा। यही आपका क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। मजा आ रहा है कि नहीं ऐसे प्रश्न को सॉल्व करने में, मजा आ रहा होगा। अब जो मैं कल प्रश्न बताऊंगा वो थोड़े कठिन रहेंगे, इनसे कठिन रहेंगे। बातें समझ में आ रही है कि नहीं? जितना ज्यादा अभी अगर मैं आपको कठिन बताता तो उतना नहीं समझ में आता, इसीलिए मैं थोड़ा इजी करता हूँ, फिर कठिन, फिर कठिन। अब जो कल आएगा वो थोड़ा कठिन रहेगा, मस्त कठिन रहेगा, शायद उससे कठिन आप प्रश्न आपके किताब में रहे हों। चलिए इसके बाद विलोपन विधि, प्रतिस्थापन विधि से कैसे समीकरण होता है उनको अगले दिन बताएंगे। एक प्रश्न और बचा हुआ है, बस इतना ही प्रश्न था। तो चलिए आज के क्लास को यहीं पर खत्म करते हैं। आशा करता हूं मेरे द्वारा बताया गया हर एक प्रश्न आपको समझ में आया होगा। आप क्या काम करना, अपनी किताबों से खोज कर इन प्रश्नों को लिखना और जो जो मैं प्रश्न बताया उनको कॉपी पे नोट करके खुद से लगाने का प्रयास करना। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.